त्योहारों के इस सीज़न में हम बनाएंगे कुछ ऐसा मीठा जो कि हेल्दी भी हो और टेस्टी भी। तो ऐसी ही बढ़िया टेस्टी और हेल्दी रेसिपी के साथ मैं लौटी हूँ, जिसका नाम है aata chocolate cake. तो No Maida No Sugar वाली ये रेसिपी आप किसी भी त्योहार पे बना सकते हैं, चाहे हो दिवाली, चाहे हो भाई दूज, किसी का बर्थडे हो या फिर आपको किसी को गिफ्ट करना हो। ये सॉफ्ट स्पॉन्जी मुंह में घुल जाने वाला केक बनाना भी आसान है और खाना भी। तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी। इसे बनाने के लिए एक बाउल में लेंगे दो टेबलस्पून दही, वन एट टीस्पून baking soda और अच्छे से स्टर करेंगे। एक ही डायरेक्शन में स्टर करना है और उसके बाद इसे चार से पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। देख सकते हैं थोड़े थोड़े बबल्स उठने शुरू हो गए हैं। इस टाइम पे ऐड करेंगे तीन टेबलस्पून jaggery powder, गुड़ का पाउडर है ये। साथ ही ऐड करेंगे तीन tablespoon milk and two tablespoon melted butter या फिर ऑयल। सारे Ingredients को एक ही डायरेक्शन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ऐड करेंगे three and half tablespoon aata, one tablespoon cocoa powder, one four teaspoon baking powder. जो भी Ingredients मैंने यहाँ पे लिए हैं वो अच्छे से सीव करके लिए हैं, छन्नी में छान के लिए हैं। देखिए मैं एक ही डायरेक्शन में मूव कर रही हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और हमारा बैटर रेडी है। अब मैंने ये स्टील की बड़ी कटोरी ली है और उसको अच्छे से ग्रीस कर लिया है घी से, और एक ये पार्चमेंट पेपर, बटर पेपर लिया है, उसको इस साइज़ का कट किया है और नीचे फिक्स करके इसको भी ग्रीस कर देंगे। ऐसा करने से ना जो केक है वो अच्छे से डीमोल्ड हो जाएगा, चिपकेगा नहीं। अब बैटर इसमें सारा ऐड कर देंगे। बहुत ही आसान रेसिपी है, तो एक बार इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। सारा मिक्सचर ऐड करने के बाद इसे अच्छे से डैप कर लेंगे ताकि जो बबल्स हैं, एयर बबल्स, वो निकल जाएं। आज मैं ये केक कुकर में बेक कर रही हूँ, तो सबसे पहले इसकी विसल हटा देंगे और नीचे डालेंगे नमक की एक लेयर ताकि ये पूरा बेस नमक से फिल हो जाए। और उसके ऊपर रखेंगे ऐसा एक स्टील का बेस। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप कोई कटोरी उल्टी करके भी रख सकते हैं बड़ी सी। अब ढक्कन लगाएंगे और इसे 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे प्री हीट करेंगे। प्री हीट होने के बाद ढक्कन हटाएंगे और हम रखेंगे हमारा जो तैयार हुआ बैटर है। फिर ढक्कन लगाएंगे और इसे कम से कम 20 से 25 मिनट के लिए लो से मीडियम फ्लेम पे पकाना है। जो नमक हमने लिया है ना वो वेस्ट नहीं होता है, उसको संभाल के रख लीजिए, दोबारा बेक करेंगे तो दोबारा रीयूज़ कर लीजिएगा। 20 से 25 मिनट हो चुके हैं, एक बार चेक किया है मैंने टूथपिक से, अगर वो क्लीन निकलती है तो हमारा केक बिल्कुल तैयार है। तो यस, ये क्लीन निकली है और अब हम इसे निकाल रहे हैं। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद साइडों से स्क्रैप करेंगे नाइफ़ की मदद से। चारों साइड से नाइफ़ से करने का यूज़ ये है, ये आसानी से निकल जाएगा। और हमने पार्चमेंट पेपर का भी यूज़ किया है तो ये चिपकेगा तो बिल्कुल ही नहीं। अब इसे डीमोल्ड कर लेते हैं, हल्का सा डैप करना है और देखिए बढ़िया सा चॉकलेट aata cake हमारा तैयार है।
बहुत ही सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी बना है ये। किसी भी त्यौहार पे आप इसे बना सकते हैं और सबका मुंह मीठा करा सकते हैं। अब इसे और चॉकलेटी बनाने के लिए इस पे हम डालेंगे ढेर सारी मेल्टेड चॉकलेट, पूरा कवर कर देंगे हम। मेल्ट करने का तरीका मैंने अपनी और वीडियोस में शेयर किया हुआ है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगी, तो ज़रूर उस वीडियो को भी चेकआउट करें। तो है ना आसान सी और बहुत ही बढ़िया और हेल्दी रेसिपी, तो ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। पूरा चॉकलेट से इसे फिल कर दें और ऊपर से डालें नट्स जो भी आपको पसंद हो रोस्ट करके। मैंने यहाँ पे वॉलनट्स यूज़ किए हैं, आप चाहें तो काजू बादाम कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। हल्का सा रोस्ट कर लीजिएगा उसे। और देखिए तैयार है हमारा केक कट करने को। मेरे मुंह में तो आ रहा है पानी, मुझसे सब्र नहीं हो रहा है। मैं ट्राई करती हूँ इस केक को, आप भी बनाएं और सह परिवार खाएं। मैं मिलूंगी अगली बढ़िया सी टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.